तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे Non-standard electrode potential की नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन, ठीक है। अभी तक हमने स्टैंडर्ड कंडीशन पर बात की थी, अभी इसमें हम पढ़ेंगे नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन पर, ठीक है। और किसका, cell potential, ठीक है। इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, cell potential की हम यहाँ पर बात करेंगे किस पर, नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन। अब नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन का मतलब ये होगा कि जो टेम्परेचर है वो रूम टेम्परेचर नहीं होगा, राइट। या और जो प्रेशर है वो, अ, वन बार या फिर वन एटम से प्रेशर नहीं होगा, ठीक है। या फिर बात करें कंसंट्रेशन की, तो कंसंट्रेशन, अ, सॉल्यूशन की वन मोलर नहीं होगी, ठीक है। यानी ये तीनों कंडीशंस हटा दी जाएँ तो वो सॉल्यू-, वो जो होगा वो ऐसी कंडीशंस को हम नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन कहेंगे, करेक्ट। अब यहाँ पर <clears throat> जो है, अ, एक इक्वेशन हमें पता है पहले से ही, अ, work done by the cell, cell के द्वारा वर्क किया जाता है तो वो क्या होता है, W equals to work done equals to होता है Q इंटू वी, यानी चार्ज इंटू वोल्टेज, ठीक है। यानी वर्क डन इक्वल टू होता है चार्ज इंटू वोल्टेज, ठीक है, चार्ज इंटू वोल्टेज होता है, ये हमें पहले से ही पता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए W क्या है, वर्क डन है, और Q क्या है, चार्ज है, और V क्या है, वोल्टेज है। और वोल्टेज देखिए हमने जब सेल में बात की थी तो वोल्टेज, अ, ही क्या था, ईएमएफ था, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स था, जिसको हम वोल्ट में मेज़र करते हैं, ठीक है। तो ये तो वोल्ट हो गया, करेक्ट। तो अब यहाँ पर हम दोनों चीज़ों को क्या कर सकते हैं, और देखिए Q क्या है, Q एक चार्ज है, तो कितना चार्ज ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है, और वोल्टेज क्या है, that is a E cell है, ठीक है। अब यहाँ पर नॉट हमने नहीं लगाया क्योंकि स्टैंडर्ड कंडीशन पर नहीं निकाल रहे हैं कि ई नॉट सेल ही आपका V है, वोल्टेज है, ठीक है, और Q क्या है, दैट इज अ चार्ज है। अब एक चीज़ आपको ये बता दें, फैराडे जो थे, फैराडे ने बताया था कि अगर वन मोल इलेक्ट्रॉन, ठीक है, वन मोल इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन की बात नहीं हो रही, वन मोल इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है, तो वन मोल इलेक्ट्रॉन अगर पास होते हैं तो वन मोल इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है। वन मोल इलेक्ट्रॉन पर जो चार्ज बताया था इन्होंने फैराडे ने, तो वो बताया था one faraday, one faraday charge carry out होगा, ठीक है। अब वन मोल फैराडे को यहाँ पर देखिए, एक फैराडे वो कितना होता है, एक फैराडे को हम कूलॉम में ले लेते हैं तो वन फैराडे इक्वल टू, अ, होता है ninety six thousand five hundred coulombs, ठीक है, nine six five double zero coulombs. ये आपको राउंड फिगर में लेना है। वन मोल ऑफ इलेक्ट्रॉन पर इतना चार्ज होता है, ठीक है, जो कि एक फैराडे कहलाता है, इसको याद रखना पड़ेगा आपको, ठीक है।
और हाँ एक चीज़ और भी यहाँ पर देखनी है कि गैल्वेनिक सेल जो है, गैल्वेनिक सेल में जो स्टैंडर्ड रिडॉक्स रिएक्शन होती हैं वो कैसे होती हैं, स्पॉन्टेनियस होती हैं। यानी हमने क्या कर दिया, केवल रॉड को डिप कर दिया, रिएक्शन ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ↈG की वैल्यू कैसी हो जाएगी, निगेटिव, ठीक है। ये हमने थर्मोडाइनमिक्स, अ, चैप्टर्स में, हम्म, पढ़ा था कि जो स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस हैं उनके लिए ↈG की वैल्यू क्या होती है, निगेटिव होती है। तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है यहाँ पर। आप देखिए यहाँ पर हमने इन दोनों अगर वैल्यूज़ को हम यहाँ पर हम कंसीडर कर लेते हैं कि N mole, if N moles of electrons, अगर एक मोल इलेक्ट्रॉन यहाँ पर होते हैं, वन मोल इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं, तो हम उसको कह देते हैं एफ और इनटू क्या हो जाता है, वी को हमने क्या राइट किया था, ई सेल, ठीक है, electromotive force of the cell. लेकिन एन मोल की बात हो रही है तो क्या हो जाएगा, ये जो क्यू है चार्ज क्या हो जाएगा, एन एफ हो जाएगा, राइट। कि एन मोल्स चार्ज ट्रांसफर हो रहा है, करेक्ट। तो एन एफ और इनटू वोल्टेज की जगह क्या हो जाएगा, ई सेल हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पर केवल इसको देखना है कि डब्ल्यू क्या है, डब्ल्यू क्या है, that is the work done, और वर्क डन एनर्जी फॉर्म में है, ठीक है। और Gibbs free energy कैसी है इस यहाँ पर, नेगेटिव है, तो वर्क डन क्या हो गया यहाँ पर, नेगेटिव में हो जाएगा, that is delta minus ↈG, ठीक है, Gibbs free energy. आप इसको आप माइनस को इधर शिफ्टिंग कर सकते हैं या पूरे को माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो आपका जो माइनस साइन है वो इस साइड में आ जाएगा, that is ↈG equals to minus N F E cell, ठीक है। इसको आपको ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये इक्वेशन, ठीक है। और ये किसके लिए है, किसके लिए, ये नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन के लिए है, ठीक है, नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन के लिए। अब, अब अगर हम इसी को स्टैंडर्ड कंडीशन पर बनाना चाहें तो क्या हो जाएगा, देखिए स्टैंडर्ड कंडीशन पर, फॉर स्टैंडर्ड कंडीशंस, ठीक है, फॉर स्टैंडर्ड कंडीशन के लिए क्या हो जाएगा, ↈG naught equals to केवल इसको डेल्टा जी नॉट हो जाएगा और ये ई नॉट सेल हो जाएगा, ठीक है। एन एफ वही रहना है क्योंकि एफ जो है वो क्या है, कांस्टेंट रहेगा यहाँ पर, nine thousand, uh, ninety six thousand five hundred एक कांस्टेंट रहेगा, और एन क्या है, नंबर ऑफ मोल्स है। तो स्टैंडर्ड ये आपका ई नॉट, ↈG नॉट। अब देखिए यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं, तो यहाँ पर ↈG जो था, ठीक है, इससे पहले वाली इक्वेशन में वो था Gibbs free energy change, ठीक है, एट नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन, किस कंडीशन पर, नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन पर है ये। और ↈG नॉट क्या है, Gibbs free energy change at standard conditions पर है ये, ठीक है। और एफ आपको पता ही है फैराडे कांस्टेंट है, जिसकी वैल्यू क्या है 96,500, ठीक है। और एन क्या है, number of moles of electrons, electrons कितने मोल्स हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, number of moles of electrons, correct. तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट topic के साथ। Thank you, bye bye, take care.